देख लो चौपाल, देख लो चौपाल रे सब बड़ा बडेरा, सब बड़ा बडेरा आओ जी, सब लोग लुगाया आओ जी, टाबरिया ने संग ल्याओ जी।
देख लो चौपाल, देख लो चौपाल रे सब बड़ा बडेरा, रे सब बड़ा बडेरा आवो जी, सब लोग लुगाया आवो जी, टाबरिया ने संग ल्याओ जी।
Choupal देखवा वाला सगला ग्रामीण भाई बहना ने राम राम सा, खमा गणी सा। भाई बहना जी अपनी Choupal रे में आप रोजीना न्यारा न्यारा विषय ले नई नई चर्चा में करा, खूब महत्व जानकारी हासिल करा और बहुत ही ज्ञान की जानकारी हासिल करा कि आपका जीवन न बदल सके। आज भी अपनी Choupal रे में आप एक ज्ञान को न्यारो निर्वल और एक नवादु विषय ले रहता है करसिया। और आज को अपनो विषय है बालिका ने Audhyogik Prashikshan, क्योंकि दोस्तों आपने की बालिकावां है यही काल ने जार महिलावां बनसी और महिला सशक्तिकरण ये देश की एक सबसे बड़ी मांग है, सबसे बड़ी आवश्यकता है, क्योंकि एक आधी आबादी है जिकी एक संघर्ष कर रही है स्थिति के मायने पुरुष के बराबर खड़ी हुआ के लिए और जीवन के मायने को वो गृहस्थी को रथ है, एक दो पहिया, एक नारी और एक नर, तो दोनों बराबर सबल बने, ताकतवर बने और बी के लिए आज महिलाओं Audhyogik Prashikshan की भी बहुत बड़ी आवश्यकता है। तो आज एक ही अपन चर्चा में करसिया जिकी जानकारी लेकर आपने बीच पधारिया है श्रीमती रश्मि जी, जिका गर्ल्स आईटीआई जयपुर के मायने व्याख्याता है। श्रीमती रश्मि जी, आप Choupal स्टूडियो में पधारिया, आपरो घणो घणो स्वागत है सर।
स्वागत, नमस्कार, नमस्कार, धन्यवाद।
सो पहले तो रश्मि जी आप, आप बताओ कि आज की बालिकाओं ने, लड़कियां ने Audhyogik Prashikshan की आवश्यकता क्यों है?
जैसा कि अपन सब जानते हैं कि आजकल स्किल का युग है, यानी हर अगर किसी के हाथ में हुनर है तो वो ज़िंदगी में कभी भी हार नहीं मान सकता, यानी उसको अपने हाथ के हुनर से वो हमेशा पूरी ज़िंदगी कुछ ना कुछ कमा के खा सकता है। तो इसीलिए जितनी भी आईटीआई खुली हुई हैं, जितने भी Audhyogik Prashikshan संस्थान हैं, उन सभी में इस तरह के ही व्यवसाय चलते हैं जिनको करने के बाद बच्चे या तो अपने पैरों पे खड़े हो जाते हैं, खुद अपना खुद का स्वरोज़गार खोल पाते हैं, या उनको कहीं ना कहीं प्राइवेट में, गवर्नमेंट में कहीं पे भी अच्छी नौकरी मिल जाती है, तो वो अपना घर बैठे भी कमा सकते हैं। जिनको अगर वो सपोज़ उनके घर में इस तरह के नहीं है माहौल कि वो घर से बाहर जाके नौकरी कर पाएँ, या जहाँ उनको नौकरी मिली वो बहुत दूर है जगह, वो नहीं जा सकते हैं, तो वो अपने घर बैठे भी इस तरह के व्यवसाय हैं सारी Audhyogik Prashikshan संस्थाओं में कि वो अपने घर बैठ के भी बहुत अच्छी कमाई कर सकते हैं और अपने जीवन को बहुत अच्छे शिखर पे पहुंचा सकते हैं, अपने को, खुद को, खुद के परिवार को उस मतलब एक अच्छे स्तर तक पहुंचा सकते हैं।
स्वाभाविक है, एक की कमाई होती पहली मोटियार की, फिर लुगाई की भी कमाई हुए, तो दोनों की कमाई दुगनी हो जैसी जना स्वाभाविक पूरो घर की उन्नति होसी, प्रगति होसी।
आप गर्ल्स आईटीआई के मायने व्याख्याता हो।
जी।
पहले यहाँ देखा करता कि लुगाइयाँ प्राय प्राय काम काजी लुगाइयाँ होती इसके घर घरेलू को काम, भैंस डांडा को आपको घर को काम कर लिया करती और पुरुष ही बाहर का काम करा करता।
जी।
जी आज आईटीआई की बात है तो आईटीआई लड़का ही करा करता और भाई जी हम इलेक्ट्रीशियन जितना भी भाई करा करता।
जी। जी।
आप व्याख्याता हो, आप, आप Baalikaon ने प्रशिक्षित कर रही हो, तो आप देख रहे हो कि बालिका में प्रशिक्षित होने के बाद में वहाँ कत्ती प्रोग्रेस भी, कत्ती उन्नति भी है, उनको कोई आपने उदाहरण है तो आप बताओ।
जी। जी।
देखा
नहीं, ऐसा तो बहुत उदाहरण है आज के समय में। लड़कियां तो किसी भी फील्ड में अब आजकल पीछे नहीं हैं। आप कोई सा भी फील्ड उठा के देख लो, अब आजकल लड़कियां पायलट भी हैं, ट्रेन भी चला रही हैं, बस भी चला रही हैं, प्लेन भी चला रही हैं और अपने रोज़गार में बहुत बड़े बड़े पदों पर पहुंची हुई हैं। तो आजकल महिलाएं किसी भी जगह पे पुरुषों से पीछे नहीं हैं। तो इसीलिए अभी अपने सरकार भी इस चीज़ को बहुत प्रोत्साहित करती है और इसीलिए सरकार ने लड़कियों के लिए स्पेशली ऐसा किया है कि भाई उनकी एजुकेशन भी फ्री कर रखी है, ताकि अगर किसी को इस तरह के कोई फाइनेंशियल चैलेंजेस भी हैं या कुछ है तो वो आराम से मतलब प्रशिक्षण प्राप्त कर पाएँ और आगे बढ़ पाएँ अपनी ज़िंदगी में। तो इसीलिए अभी क्या है, जितनी भी आईटीआई चलती हैं यहाँ पे का बहुत सारी सरकारी आईटीआई ऐसी हैं जो केवल गर्ल्स के लिए ही हैं, केवल Baalikaon ke liye ही हैं। और उस उनके अलावा जो लड़कों की आईटीआई हैं उनमें भी लड़कियों के लिए सीट रिज़र्व कर रखी हैं। तो लड़कियों के लिए बहुत अच्छी मतलब Baalikaon ke liye अपने बहुत अच्छे अवसर हैं कि वो इनमें अपना मतलब इनमें एडमिशन लें और आगे बढ़ें, अपने पैरों पे खड़ी हों।
एक तो बहुत बढ़िया बात बताई आपकी इनकी व्यवस्था है, इनमें फीस ही कौन लगे लड़कियां की?
नहीं, इसमें ऐसा है कि जो जितनी भी गवर्नमेंट की आईटीआई हैं, चाहे वो अपन केवल महिलाओं वाली देखें या जिसमें लड़के और लड़कियां दोनों पढ़ते हैं उनमें देखें, तो लड़कियों लड़कियों की फ़ीस बिल्कुल माफ़ है। उन लड़कियों की फ़ीस कोई भी नहीं लगती। उनकी केवल एडमिशन के समय में उनसे ग्यारह सौ रुपये लिए जाते हैं, जिसमें से एक हज़ार रुपये तो उनकी कॉशन मनी होती है, जो जैसे ही उनका कोर्स पूरा होता है, वो कोर्स पूरा होने के बाद उनके पूरे हज़ार रुपये उनको वापस मिल जाते हैं। और जो सौ रुपये बचे वो सौ रुपये उनका इंश्योरेंस होता है एक साल का, क्योंकि वो जब प्रशिक्षण प्राप्त कर रही है तो उस पूरे साल के बीच में कोई दिक्कत हो जाए तो सौ रुपये का गवर्नमेंट इंश्योरेंस करती है। तो इस तरह देखा जाए तो उनकी फ़ीस बिल्कुल भी नहीं लगी, वो हज़ार रुपये भी उनको वापस मिल गए। तो बिल्कुल बिल्कुल फ्री एजुकेशन है लड़कियों के लिए।
तो ग्रामीण भाई बहन आ जानकारी अपने लिए बहुत आवश्यक है। देखो कितनी बढ़िया बात है, अपनी बहन बेटियां हैं, महिलाएं हैं, बन आप प्रशिक्षण दिलवा सका आईटीआई के माध्यम से कोई फीस नहीं लागे, केवल अपन ग्यारह सौ रुपया जमा कराना है, जका में आईटीआई पूरी होता ही अपन हजार रुपया पाछा मिल जासी। और बस सौ रुपया जगह कट रहा है वो दुर्घटना बीमू एक तरीके से भाई मान लीजिए कोई भी दुर्घटना हो सके, वो जीवन है जंजाल है का कुछ भी हो सके, तो बी के लिए वो है।
दुर्घटना बीमा, हाँ,
तो आपने बिल्कुल निःशुल्क शिक्षा है, बी के बीमू भी है, कितनी बढ़िया है।
निःशुल्क, हाँ हाँ,
तो महिलाओं ने सशक्त करवा के लिए बाने भी आईटीआई करनी चाहिए।
करनी चाहिए बिल्कुल।
अच्छा, आईटीआई के मैंने यहाँ का Audhyogik Prashikshan का कौन कौन सा कोर्स है जिसका महिलाओं का अनुकूल है?
जो जय महिलाओं के में तो जितनी महिलाओं की आईटीआई चल रही है उनमें तो हैं ही वही वाली व्यवसाय सारे जो केवल महिलाओं के लिए ही ज़्यादा हेल्पफुल है।
जे कौन कौन सा?
जैसे जैसे सपोज़ कोई लड़की अपना पार्लर खोलना चाहती है, ब्यूटी पार्लर खोलना चाहती है, वो वाली व्यवसाय है। कोई अपना सिलाई का काम शुरू करना चाहती है, घर पे सिलाई और पार्लर ये ऐसे हैं कि आप कहीं और जाके भी कर सकते हो और अगर आप नहीं जा सकते हो तो आप अपने घर पे भी खोल सकते हो, है ना। आप अपने घर पे कोई बुटीक खोल लिया आपने तो आप सिलाई कर रहे हो। और उसके बाद जैसे आपने कंप्यूटर का कोर्स कर लिया, अपने स्टेनो का कोर्स होता है जिसमें हिंदी और इंग्लिश दोनों होता है, उसमें टाइपिंग भी सिखाते हैं और शॉर्ट हैंड भी सिखाते हैं उसमें। और इसके अलावा जैसे खाना बनाने वाला है, जैसे उसको फ्रूट प्रिजर्वेशन ट्रेड बोलते हैं। इसी तरह से जैसे अपने एक ट्रेड होती है जिसमें ये पेंटिंग वगैरह करना सिखाते हैं, है ना।
हम्म।
और इनके अलावा अभी बहुत ज़्यादा रुझान आजकल इलेक्ट्रिशियन और इलेक्ट्रॉनिक्स की तरफ भी काफ़ी हो गया।
अच्छा इलेक्ट्रॉनिक्स हमें भी जा रही है लड़कियाँ।
इस हाँ, इस व्यवसाय में भी लड़कियाँ बहुत अच्छी आगे बढ़ रही हैं। इस समय आप देखते होंगे लोको पायलट वगैरह के लिए भी वैकेंसीज निकलती हैं, गर्ल्स के लिए भी स्पेशली निकलती हैं। तो वो कोर्स भी हैं हम लोगों के, मतलब सरकार ने वो कोर्स भी आईटीआई में दे रखे हैं। तो इन किसी भी कोर्स में जिनमें भी वो एडमिशन लेती हैं, उनको पूरा करने के बाद उन वो बिल्कुल इस तरह से उनको पूरे साल में सिखा दिया जाता है कि वो अपना रोज़गार खोलना चाहें तो अपना खोल सकती हैं, किसी नौकरी के लिए अप्लाई करना चाहें तो नौकरी के लिए भी जा सकती हैं।
तो फिर ये आईटीआई में एडमिशन लेवा की प्रक्रिया कहीं की प्रकार से करे कठे करे?
आईटीआई में एडमिशन लेने के लिए जैसा मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले बताया, अब क्या होता है कि जब एडमिशन का टाइम होता है तो वो आईटीआई में ऑटो में उनके पास मैसेज आ जाएगा कि भाई आपको इस आईटीआई में इस व्यवसाय में एडमिशन, क्योंकि मेरिट बनती है, फिर मेरिट बनने के बाद उनको व्यवसाय अलॉट हो जाते हैं। तो उसके बाद उस समय वो बच्चा वहाँ जाएगा अपने ओरिजिनल मूल प्रमाण पत्र लेके और वहाँ पे उनके मूल दस्तावेज जांच किए जाएंगे और उनसे वो ग्यारह सौ रुपये लिए जाएंगे, उसकी उनको रसीद मिल जाती है और उनको उस व्यवसाय में एडमिशन मिल जाता है।
क्यों कोई कोई अपन मित्र पर जानो है आवेदन करनो है आपने सामने वाली लिस्ट जैसी ए कॉलेज था करने की नज़दीक पड़ती दिखे भी के मैं एडमिशन ले लियो भी के अलावा मेरिट बना लियो।
हाँ। हम्म हम्म।
भाई अपन सू पहले ई में एडमिशन लेनो ई में नहीं हो तो भाई वो लेनो।
हाँ।
भी हिसाब से मेरिट का हिसाब से बाने चयनित कर लियो थारो नंबर आ जैसी हज़ार ग्यारह <clears throat> रुपया जमा करो और अपनी बाइक के लिए बढ़िया एडमिशन हो जैसी बढ़िया रोज़गार की व्यवस्था हो जैसी।
जी जी। जी। बिल्कुल बिल्कुल। इसमें एक उनको देखो कितना अच्छा फ़ायदा ये मिला कि जैसे उन्होंने पहले नंबर पे जो व्यवसाय लिखा, अगर अपन ये मानते हैं कि भाई मेरिट के हिसाब से उसको वो व्यवसाय नहीं मिला तो अपने आप ही दूसरे नंबर वाला व्यवसाय देखा जाएगा, दूसरा नहीं मिला अपने आप ही तीसरा देखा जाएगा।
हम्म।
यानी ऐसा नहीं है उनको उतने फॉर्म बार बार भरने पड़े, उनके वो उनको वो पैसे भी नहीं लगाने पड़ते। यानी एक ही फॉर्म भरेंगे बच्चे और उस एक फॉर्म में ही वो केवल अपनी रुचि अनुसार उसकी पूरी लिस्ट लगा देंगे कि भाई मेरे को पहले नंबर पे ये, दूसरे नंबर पे ये।
सही बात है।
तो जहाँ जैसे ही उसको मेरिट के हिसाब से जिस भी व्यवसाय में उसको मिल रहा होगा तो उसके पास मैसेज पहुंच जाएगा मोबाइल पे कि भाई आपको इस व्यवसाय में एडमिशन मिल गया है।
जी आप बताएँ कि कुछ व्यवसाय जगह के लिए आवश्यक है आठवीं और कुछ व्यवसाय जगह के लिए दसवीं।
जी। हम्म।
तो वह कौन कौन सा व्यवसाय जगह कौन कौन सा है जगह के लिए तो आठवीं चाहिए कौन कौन सा के लिए दसवीं है जी?
आठवीं तो बहुत गिनी चुनी व्यवसाय हैं, एक दो ही व्यवसाय हैं जो आठवीं के बेसिस पे हैं, ज़्यादा नहीं है। बाकी सारी के सारी दसवीं के बेसिस पे है।
अच्छा।
हाँ।
और फिर आप पढ़ाई वेज की कितना दिन की वे की प्रकार से हुए?
पढ़ाई जैसे अभी इसमें दो अलग अलग मतलब भाग कर रखे हैं, एक तो इंजीनियरिंग व्यवसाय है और एक नॉन इंजीनियरिंग व्यवसाय है। तो जैसे कुछ इंजीनियरिंग व्यवसाय जैसे इलेक्ट्रिशियन है, इलेक्ट्रॉनिक्स है, है ना, ये ये व्यवसाय दो दो साल के हैं। बाकी जो व्यवसाय हैं वो एक साल के हैं सारे के सारे।
इलेक्ट्रिक्स और इलेक्ट्रॉनिक्स का है जगह दो साल को, बाकी एक एक साल को।
हाँ हाँ जी।
चलो साहब अपनी बाई ने एडमिशन करा दियो, बाई आईटीआई भी कर ली, चाहे बा कहीं से भी करी है, इलेक्ट्रॉनिक्स करी है, चाहे बा ब्यूटी पार्लर का सो करी, बी के बाद में भी के रोजगार की कहीं कहीं संभावना रहे।
जी। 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 हाँ हाँ। जब वो बच्चा वहाँ से आईटीआई कर लेता है, उसकी परीक्षा हो जाती है। परीक्षा होने के बाद ही कभी कभी तो ऐसा होता है कि रिज़ल्ट आने तक भी रुक जाते हैं, और कभी कभी क्या होता है कि रिज़ल्ट आने से पहले, क्योंकि बच्चों के बीच में भी एग्ज़ाम होते रहते हैं, जैसे जिसको अपन बोलते हैं त्रैमासिक या क्वार्टरली एग्ज़ाम हो रहे हैं, और ऐसे सेशनल वगैरह हम लेते रहते हैं, प्रैक्टिकल लेते रहते हैं, तो उससे मतलब अंदाज़ा होता है भाई हाँ हाँ इस लेवल पे बच्चा चल रहा है।
हम्म हम्म।
तो जब हम लोग प्लेसमेंट जो कंपनियां हैं, जिन कंपनियों को आईटीआई बुलाते हैं, और वो आईटीआई आके उन बच्चों का वहीं पे इंटरव्यू, यानी बच्चों को भी नहीं जाना पड़ा, वो कंपनी आईटीआई आएंगी। तो जैसे हम लोग इसका रोज़गार मेला लगा लेते हैं कई बार, तो पूरे रोज़गार मेले में बहुत सारी कंपनियां आई हुई होती हैं। उस समय बच्चा अपना अपना जो बायोडेटा है, जिसको सीवी बोलते हैं आजकल, वो लेके वहाँ पे जाएगा और इंटरव्यू देगा उनके सामने, और वो जिन जिन को सेलेक्ट करते हैं बच्चों को, उनको वो नौकरी मिल जाती है।
यानी कि आईटीआई के मायने ही कंपनियां खुद आवे वहाँ लेबा के लिए, और वे आपकी यो की मांग है, डिमांड है, भी के हिसाब से भी की योग्यता मैंने देखता हुआ बठे भी कर्मचारी बना दे, तो बहुत बढ़िया है।
हाँ, कंपनी आनी है।
और करनी भी चाहिए तो रोजगार भी मिल रही है। अच्छा, एक के बाद में जी मान लो प्लेसमेंट सर्विसेज की आप बात बता दी बटे हुए, अगर कोई को प्लेसमेंट सर्विस में नहीं हो तो भी के अलावा वो सरकारी नौकरी में जाबो चाहे तो भी कहीं कहीं संभावना है।
हाँ बिल्कुल। जी। हाँ। सरकारी नौकरी में जाने के लिए पहले उस बच्चे को कहीं पे तीन साल का कम से कम एक्सपीरियंस लेना पड़ेगा। जैसे सब मैं आपको बताऊं कि फॉर एग्जांपल किसी बच्चे ने कंप्यूटर में कोर्स किया, अब कंप्यूटर में करने के बाद वो कहीं किसी स्कूल में पढ़ाया दो साल तीन साल, या किसी ऑफिस में उसने नौकरी की, या किसी रिसेप्शन पे नौकरी की, कहीं पे भी उसके पास तीन साल का कम से कम सैलरीड एक्सपीरियंस होना चाहिए, यानी तनख्वाह मिलने वाला। क्योंकि जब सरकारी नौकरी के लिए वो भरेगा, फॉर्म भरेगा, तो उसमें उनकी क्वालिफिकेशन यही मांगी जाएगी कि बच्चे ने आईटीआई कर रखा हो संबंधित व्यवसाय में, और उसके साथ उसको कम से कम तीन साल का सैलरीड एक्सपीरियंस होना चाहिए। अगर ऐसा है तो वो फिर सरकारी नौकरी में भी बहुत बच्चे गए हुए हैं। हमारे कई बच्चे कोई कोर्ट में भी लगे हुए हैं, कोई सेक्रेटरीट में भी लगे हुए हैं, कोई और रेलवे में भी लगे हुए हैं, बड़ी बड़ी कंपनी गवर्नमेंट जॉब में भी बहुत बच्चे लगे हुए हैं। तो लेकिन उनको इतने एक्सपीरियंस के बाद ही लग सकते हैं।
यानी कि प्लेसमेंट सर्विसेज
इंस्ट्रक्टर भी बन सकते, व्यवसाय ये भी बन सकते हैं, वो अनुदेशक भी बन सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, बहुत अच्छी बात की योग्यता पर निर्भर करे।
बिल्कुल बिल्कुल।
पहले तो कंपनियां बटियारी है भी मैं नहीं तो तीन साल को अनुभव लियो और भी के बाद के मैंने सरकारी क्षेत्र में चले जाओ, जो रेलवे है, बैंकिंग है, स्कूल है, आगे मैंने भी जा सके।
जी। बैंक बिल्कुल बिल्कुल।
अच्छा, कोई आदमी, कोई बालिका है, अब तो बात बालिका में की कर रही हैं, या कोई लड़की है बा आईटीआई कर ली, Audhyogik Prashikshan प्राप्त कर ली, के बाद में कहीं जच्ची कि अपन तो खुद कोई व्यवसाय करना है, स्वरोजगार करना है।
जी। जी, जी, जी। हाँ। हम्म। हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल।
प्रधानमंत्री जी बार आई कह रिया है कि आत्मनिर्भर भारत बने, तो कोई आत्मनिर्भर बनवो चाहो भी के लिए कई प्रक्रिया है, की प्रकार से कर सके?
हाँ। बिल्कुल। अ, देखिए, आपने बहुत अच्छी बात बोली ये वाली, क्योंकि स्वाभाविक है जब बच्चे ने पढ़ाई पूरी की है तो वो कुछ ना कुछ पैसे तो कमाना चाहेगा। अब वो पैसे कमाने के लिए वो सरकारी नौकरी एक ऑप्शन है, एक जैसा अभी अपन ने अभी अभी डिस्कस किया कि भाई किसी कंपनी ने उसका प्लेसमेंट कर दिया, वो एक ऑप्शन है। लेकिन सपोज़ वो अपन ये मानते हैं कि भाई उसको किसी कंपनी ने सेलेक्ट नहीं किया, अब लेकिन उसको कुछ तो करना है, ठीक है, तो वो अपना स्वरोज़गार भी खोल सकता है। अब स्वरोज़गार खोलने में सबसे बड़ी समस्या आती है पैसे की, क्योंकि जब तक पैसा नहीं है तब तक अपन कोई, जैसे अगर किसी को सिलाई करनी है तो उसको एक मशीन तो कम से कम खरीदनी पड़ेगी।
हम्म, बिल्कुल सही है।
मशीन खरीदने के साथ उसको छोटी मोटी उससे संबंधित चीज़ें खरीदनी पड़ेंगी। और कई बार हर हर स्तर के लोग होते हैं कि भाई किसी के पास तो आ, बहुत पैसा है, किसी के पास नहीं भी है सब चीज़ खरीदने के लिए। तो उसके लिए क्या होता है कि आईटीआई में ही एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट प्रोग्राम्स भी कराए जाते हैं। उसी ड्यूरेशन के बीच में, जैसे एक साल का कोर्स है, उस एक साल के बीच में ही इस तरह के प्रोग्राम भी बच्चों को कराए जाते हैं। उसमें हमारे पास जैसे बैंक के लोग और ये लोग आते हैं, ये लोग आके बच्चों को ये ट्रेनिंग दे के बताते हैं कि भाई अगर आपको किस तरह से उनको लोन मिल सकता है अगर वो अपना खुद का धंधा खोलना चाहें, तो उसको उनको बहुत ही कम रेट ऑफ इंटरेस्ट पे गवर्नमेंट किस तरह से कितना, जैसे अभी अभी आपने बताया कि प्रधानमंत्री जी ने भी इस तरह की बहुत सारी योजनाएँ बना रखी हैं, तो उनको उन सब योजनाओं के बारे में भी थोड़ा थोड़ा बता के, ताकि वो अगर अपना खोलना चाहेंगे तो उनको उसके लिए क्या करना पड़ेगा, उस तरह के उनको छोटे छोटे प्रोजेक्ट कराए जाते हैं। छोटे छोटे प्रोजेक्ट करा के कि भाई आप बताओ आपके दिमाग में कौन सा व्यवसाय आ रहा है, तो बच्चा बताएगा अभी मेरे को ये व्यवसाय करना है, तो फिर अब वो व्यवसाय करने के लिए आपको क्या क्या चीज़ चाहिए, वो चीज़ आपको कहाँ से मिलेगी, उसके लिए कितना खर्चा होगा, वो खर्चा करने के लिए आप वो पैसा कहाँ से लाओगे, कितना आप खुद जोड़ सकते हो, कितना आपको बैंक से ज़रूरत पड़ेगी, कितना किसी एनजीओ से या कहीं से। कहने का मतलब उसको करने के लिए जिन जिन चीज़ों की ज़रूरत होगी वो सारी उनको बता दी जाएंगी। और उनको फिर ऐसे लोगों से भी बच्चों को, बच्चियों को मिलाते हैं जो लोग पहले से व्यवसाय एंटरप्रेन्योर बन चुके हैं, और उनसे उनको मिला के उनको और अच्छे से समझ में आ जाता है कि हाँ भाई मैं इस तरह से आगे बढ़ सकती हूँ और अपना रोज़गार शुरू कर सकती हूँ।
एक एक कौन कौन सा अब देखो कार्यक्रम देख रहे हैं जका हम चाव है भाई भी करसी, कई बाया है, कई माता पिता देख रहे हैं भाई देखा अपनी बाई ने करा दिया, अपनी बींदनी ने बहू ने करवा दिया, भाई भी करवासी।
जी। जी। जी, जी। जी।
तो जी आईटीआई करने के बाद में <clears throat> बस स्वरोजगार की बात आप करिए, आप बहुत अच्छी तरीके में बताई।
जी।
ये इनका कौन कौन सा व्यवसाय है कि आपके घर बैठा कर सके, आपके घर के घर में भी ना बाहर शहर में नहीं जाना पड़ो, दूर नहीं जाना पड़ो, और घर बैठे भी आईटीआई से प्रशिक्षित है और फिर घर बैठे आपका व्यवसाय कौन कौन सा कर सके।
अच्छा। बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल। ऐसे देखिए, एक तो जैसे अभी-अभी मैंने आपको बताया सिलाई का व्यवसाय है, जो आप गाँव हो, शहर हो, कस्बा हो, कहीं पे भी अगर आप रह रहे हो, तो अगर एक बच्ची ने सिलाई सीख रखी है तो भई वहाँ आस पड़ोस की जितनी भी महिलाएं हैं, उनके कोई भी तरह के कपड़े हैं, जैसे सूट सिलने हैं, लहंगा ओढ़ना सिलना है, कोई ब्लाउज़ पेटीकोट सिलना है, तो इस तरह से वो घर पे एक मशीन ला के और उस को अच्छे से चला सकती है।
हम्म।
इसी तरह से आजकल गाँव हो चाहे शहर हो, सब जग सब जगह ब्यूटीशियन का भी बहुत ज़्यादा चल चलन हो चुका है, तो वो अपने घर पे भी छोटा मोटा पार्लर खोल सकती है। तो ये जैसे व्यवसाय बताया, इसी तरह से जैसे एक कंप्यूटर खरीद के ले आई, अब वो कंप्यूटर उसने ला के रखा और उसके बाद उसने कहीं से मार्केट से या कहीं से संपर्क करके डेटा एंट्री का काम शुरू कर दिया। इस तरह से जैसे फॉर्म अभी मैंने आपको बताया, आईटीआई के फॉर्म ही भरने हैं या कोई भी एमए के फॉर्म भरने हैं, बीए के फॉर्म भरने हैं, तो आजकल जैसे ई मित्र चल रहे हैं, तो इस तरह से उसने अपने घर पे शुरू कर दिया, तो वो फॉर्म भरेगी, उससे वो पैसे कमाने लग जाएगी। तो ऐसे इस तरह से कई खाना बनाने वाला, जैसे मैंने अभी आपको बताया, कोई जैम, जेली, अचार, मुरब्बा, पापड़, है ना, मंगोड़ी, इस तरह से कोई भी चीज़ वो बना के और धीरे धीरे उसका व्यवसाय शुरू कर सकती है। तो ऐसे करके वो कोई सा जितने कोर्स अभी लगभग आपको बताए, सारे ही लगभग इस तरह के हैं कि वो घर पे रह के बच्चा आराम से उसको कर सकता है, अपना भी शुरू शुरू कर सकता है।
यानी कहने का मतलब पहली भी आईटीआई नानी और दादी कराया करती, नानी और दादी घराने सिखा दिया करती और वह पापड़ बनावो, मंगोड़ी बनावो, ऐ सारा बान सिखा दिया करती।
<laughs> हम्म।
बी के बाद में बे रियल के मैंने आज भी अपना राजस्थान में बीकानेर में जार देखूं तो साहब बड़े घर घर के मैंने पापड़ मंगोड़ी बड़ी वे बनावे लोग और वह बहुत अच्छे व्यवसाय चल रही है।
हम्म। जी, जी। हाँ। व्यवसाय चल, बिल्कुल।
तो भाई आपकी नानी दादी के ना आईटीआई की रेडी है।
हाँ।
अब आज अब व्यवस्था कौन रही, दादी नानी के कहने आज की नई पीढ़ी बैठे भी कम है, तो आज जिम्मेदारी सरकार ले ली और सरकार के माध्यम से Audhyogik Prashikshan का केंद्र खोल दिया आईटीआई का नाम से, बी के मायने जार सीख सके और आपका जीवन की गाड़ी ने बहुत खुशहाली के साथ आगे की ओर ले जा सके।
<laughs> सरकार, बिल्कुल। हम्म। सरकार ने। बिल्कुल, बिल्कुल। आगे बिल्कुल, बिल्कुल।
अच्छा, एक हमारे मन में एक बात और आ रही है जी, आप बताइए कि छोटा स्तर पर एक बुटीक खोल ली, ब्यूटी पार्लर को खोल लियो, कोई आदमी जब आप ज़्यादा रुपया कमावा, आप जब भोजन की बताई तो वो रेस्टोरेंट खोल ले, एक अच्छो खाना को ढाबो खोल सके, भी पाँच सात जना आईटीआई करेड़ा मिल और कोई बुटीक कोई ब्यूटी पार्लर को बड़ा पैमाना पर भी काम कर सके, वो किस प्रकार से करे?
जी। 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 हम्म। जी। हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल। हम्म, हम्म। हम्म। बड़े पैमाने के जैसे वो छोटे स्तर पे जब शुरू करते हैं बच्चे, तो वो छोटे स्तर पे जब शुरू करता है कोई भी जना, लगभग अपने घर बैठे ही शुरू करता है।
हम्म।
तो जैसे ही उसको लगता है कि उसके पास काम ज़्यादा ज़्यादा आने लग गया, तो वो क्या करेगा बच्चा कि अपने साथ अपनी फ्रेंड को या किसी को कि ना मेरे पास ज़्यादा काम आने लग गया, आ, तुम भी मेरे साथ करो, मैं तुमको इतने पैसे दे दिया करूँगी। जैसे सपोज़ कोई बच्ची एक सूट सिलने के तीन सौ रुपये ले रही है, अब उसने देखा कि भाई तीन सौ रुपये लेके मैं पूरे दिन में दो सूट ही निकाल पाती हूँ, लेकिन मेरे पास काम ज़्यादा है। अब मेरे पास काम ज़्यादा है तो मैं तीन या चार सूट तब निकाल सकती हूँ जब इसमें तुरपन का काम या इसके सलवार सिलने का काम कोई दूसरी बच्ची करे, तो वो एक और बच्ची रख लेगी। अब उस तीन सौ रुपये में से अगर उसने सौ रुपये उस बच्ची को भी देने शुरू कर दिए तो दो सौ रुपये इसके पास बचे, लेकिन इसने सूट ज़्यादा बनाने शुरू कर दिए। तो उससे क्या हुआ, उसको पैसे भी ज़्यादा मिलने लग गए और उसने एक बच्ची को रोज़गार और दे दिया। धीरे धीरे करके ये जब चेन बढ़ती जाती है तो वो क्या करते हैं, जो खुद अपना काम छोटे स्तर पे शुरू किया था वो धीरे धीरे खुद दूसरों को काम देने लग जाते हैं। तो वो धीरे धीरे उनका काम बड़ा हो जाता है, फिर वो एक बड़ा बुटीक बना लेते हैं, बड़ा पार्लर बना लेते हैं।
एक छोटी सी संस्था एक बड़ो उद्योग भी बन सके।
बिल्कुल बिल्कुल बन सकती है।
एक लिए एक बार टीम वर्क की भावना वहाँ मायने वे और थोड़ी सोच समझ विकसित हुए आईटीआई में आप सिखा हुई हो प्रशिक्षण मान दो ही हो तो निश्चित रूप से आगे भी बढ़े।
बिल्कुल। जी। जी। जी।
अच्छा <clears throat> एक बात और है कि मैंने कि जे कोई आदमी व्यवसाय करना चाहे लेकिन आईटीआई करे कि ग्रामीण अंचल की कोई बालिका मान लो आर्थिक रूप से कमज़ोर है आर्थिक रूप से पिछड़ी है बाकी फ्री है शिक्षा तो वह फ्री शिक्षा के तहत आईटीआई तो कर ली लेकिन अब वह खुद को व्यवसाय करबो चाहे तो भी स्थिति में कहीं लोन की व्यवस्था अनुदान की व्यवस्था कहीं है।
जी। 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 हम्म। हाँ, बिल्कुल वो अ, वैसे तो आपने जैसे अभी-अभी बताया कि प्रधानमंत्री जी की तरफ से भी काफ़ी इस तरह की योजनाएँ हैं और बाकी बैंक भी जो है ना स्टूडेंट्स को या इस तरह के जो लोन होते हैं वो काफ़ी कम रेट ऑफ इंटरेस्ट पे बच्चों को देते हैं, ताकि बच्चा अपना स्वरोज़गार छोटे स्तर से शुरू कर सके। उसके लिए अभी मैंने आपको बताया था जैसे अपन ईडीपी प्रोग्राम करते हैं जिसमें बैंकर्स आते हैं और वो आके बच्चों को इस बारे में बताते हैं।
बीसू ही कमाओ और बीसू ही चुकाए जाओ।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
पहले लोन मिल जैसी के बाद में बढ़िया काम करो चुकाए जाओ करें जाओ और बढ़िया और धीरे धीरे बिना आपका विस्तार।
हाँ, बड़े चुकाना है, हाँ। जी, अस इसमें एक मैं आपको और अपनी तरफ से बात ये बताना चाहूँगी कि जितनी भी महिला आईटीआई हैं, यानी जहाँ पे Baalikaon ke liye जो भी है, चाहे वो लड़कों वाली आईटीआई में बालिका जा रही है या लड़कियों वाली आईटीआई में जा रही है, इन किसी भी आईटीआई में Baalikaon ke liye ऊपर वाली एज लिमिट नहीं है। यानी मिनिमम कम से कम वो चौदह साल की बच्ची होनी चाहिए। चौदह साल से कम उम्र वाले बच्चे को तो एडमिशन नहीं मिलेगा, लेकिन उसके ऊपर की लिमिट कोई भी नहीं है। वो पचास साल की भी हैं, पचपन साल की भी हैं, साठ साल की भी हैं, तो भी एडमिशन ले सकती हैं और आगे पढ़ सकती हैं, यानी पढ़ने की कोई उम्र नहीं है उनके लिए। तो उनको हम मतलब उनके लिए अवसर हमेशा के लिए खुला है। अभी ऐसा है जैसे किसी की इच्छा है कि भाई अभी मैं नहीं कर सकती, अभी मेरे घर की परिस्थितियाँ ऐसी नहीं हैं, या अभी मैं प्रेग्नेंट हूँ, अभी मेरा बच्चा छोटा है, अभी मैं, तब तक उसकी उम्र निकल जाती है, वो तीस साल की होगी, पैंतीस साल की होगी, फिर उसके समझ में आया कि नहीं अब मुझे कुछ करना है, अब मुझे कुछ आगे बढ़ना है, है ना, अब मेरे को भी दो पैसे कमा के अपने घर में सपोर्ट करना है। तो इसलिए ऐसी कोई लिमिट नहीं है, अब ऊपर वाली लिमिट नहीं है। वो जिस उम्र में भी उनको लगेगा कि अब मेरे को आगे बढ़ना है तो वो एडमिशन ले सकती हैं।
बहुत बढ़िया बात बताई तो कोई भी उम्र के माय कर सके, ऊपर की तो कोई लिमिट है ही कोई नहीं।
कोई भी उम्र के बिल्कुल, बिल्कुल।
अच्छा यहाँ बताइए, बालिकाओं में तो एक लगन है, एक ज्वाला है बाकी मैं तो बस सरकारी नौकरी में जाबा के लिए, प्लेसमेंट सर्विसेज के लिए, बाकी लिए तैयार हो जाए।
जी। जी। जी।
लेकिन आप बताएं कि अधेड़ एक महिला भी कर सके, चालीस साल की भी कर सके, पचास, तो बस सरकारी नौकरी के लायक तो फिर है को नहीं, तो वह की के लिए I T I T I करे, वह क्यों करे?
जी, बिल्कुल। नहीं। वो अपने अपने रोज़गार के लिए करती हैं। अब जैसे मैं आपको बताऊँ, अभी कुछ सम, अ, साल पहले हमारी ही आईटीआई में सास और बहू दोनों ने एडमिशन एक ही ट्रेड में लिया था और सास भी वही चीज़ सीख रही थी सस और बहू भी वही चीज़ सीखती थी, दोनों साथ ही आती थी।
हम्म। वाह। हम्म।
अब ऐसे में क्या होगा, वो कोई रोज़गार घर पे भी शुरू करेंगी तो दोनों मिलके बहुत अच्छे से शुरू कर सकते हैं और उसमें क्या सहयोग भी रहेगा एक दूसरे का, क्योंकि दोनों चीज़ दोनों को आती है, पूरी चीज़ दोनों को आती है।
हम्म। हम्म। और दोनों सहेलियों के साथ पढ़ेड़ी है।
बिल्कुल, बिल्कुल। एक वो भी हाँ, एक बहुत अच्छा अभी आपने जैसे बताया, ये भी उनकी बॉन्डिंग भी बहुत अच्छी हो जाएगी।
हम्म। हम्म।
<laughs>
और कितनी बढ़िया बात है कि देखो सासू और बहू दोनों सागे पड़ रही है, यानी कि अपनो देश कतो सुंदर होतो जा रही है, कतो आगे बढ़तो जा रही है, कति वैचारिक भी के मायने समृद्धि आती जा रही है।
हाँ, वो बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। हाँ।
और अयान का संस्थान का माध्यम से ऐसी ना निश्चित रूप से अपनो देश आगे बढ़ी सी बढ़ी सी।
जी, जी। जी, जी।
वो थाका पढ़ावा के दौरान को थाको सबसे कोई प्यारो सो उदाहरण बताओ कि बा लड़की इस स्थिति में ही आज इस स्थिति के मायने है जिसकी आईटीआई से प्रशिक्षण ले कोई है तो।
अच्छा, नहीं उसमें भी मैं आपको बता देती हूँ वैसे तो अ, एक मैं कुछ हट के आपको बताना चाह रही हूँ।
हम्म।
जैसे अभी इस समय भी मेरे ट्रेड में एक बच्ची है जो गूंगी और बहरी दोनों है, है ना? लेकिन ऐसी बच्ची भी हमारे हमारे पास आके इतने अच्छे से पढ़ के जाती है और वो पूरा टाइम इतनी खुश नज़र आएगी। वो बच्ची अ, हम जो भी पढ़ा रहे हैं उसको कुछ नहीं सुन रहा और उससे पूछेंगे वो कुछ बोल भी नहीं सकती, लेकिन फिर भी वो जो हम लिख रहे हैं उसको बिल्कुल बराबर लिखती है क्योंकि उसको दिखता अच्छे से है।
हम्म।
फिर वो हम जो पढ़ा रहे हैं, मैं क्योंकि मैं कंप्यूटर की हूँ, तो वो जब कंप्यूटर पे उन्हीं को जो उसने लिखा फिर वो कंप्यूटर पे लिखेगी और उसके यूट्यूब खोल के, क्योंकि यूट्यूब उनके वो वाले आते हैं, और उनको सुन के और बहुत अच्छे नंबर लेके आती है।
हम्म।
इसी तरह से एक साल दो साल पहले हमारे पास एक बच्ची थी, वो भी से बिल्कुल ऐसे ही थी और जब उसके कोर्स पूरा हुआ तो उसके पापा ने आके हमें बोला कि मैडम अब इसको दूसरी ट्रेड में भी एडमिशन दिलाओ। हमने कहा ऐसा क्यों?
हम्म।
कि ये यहाँ आईटीआई आके इतनी खुश हुई है, इसको एक साल ये इतना अच्छा निकला है कि ये बोलती तो है ही नहीं, लेकिन फिर भी ये सुबह सुबह मुझे उठाएगी, पापा आईटी आईटी ऐसे करके मुझे उठाएगी कि मुझे छोड़ के आओ।
हम्म।
तो हाँ, तो यहाँ पे क्या है, बच्चियों को आपस में भी इतना अच्छा माहौल मिलता है क्योंकि उनको सुविधाएं भी पूरी मिली हुई हैं।
आत्मा प्रसन्न रहेगी।
अच्छा ब- बढ़िया उनको ठंडा पानी है, एसी है, सब है, सारी सुविधाएं सरकार ने दे रखी हैं। तो उनको यहाँ आके इतना अच्छा माहौल मिलता है, प्लस जितने स्टाफ होता है वो भी उनके साथ बहुत अच्छे से अ, मतलब रहता है, तो उनको ऐसा नहीं लगता।
जी बिल्कुल।
तो उससे उनका अ, कभी कभी ऐसा आता है कि वो एक व्यवसाय पूरा करने के बाद दूसरे व्यवसाय में एडमिशन ले लेते हैं, दूसरा करने के बाद तीसरे में भी ले लेते हैं।
हम्म। हम्म। तो रश्मि जी बहुत ही सुंदर जानकारियां दी और आप Choupal स्टूडियो में पधारे, ये वास्ते आपने घना घना रंग घणो घणो धन्यवाद।
जी।
और भाई बहना समय की भी मर्यादा में आशा करा आज को कार्यक्रम आपने दाया आई होसी।
धन्यवाद।
अब फिर मिलते हैं एक नया विषय के साथ, जब तक नहीं आपसे इजाजत, राम राम।